अस्सलाम वालेकुम Students, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है बिस्मा असगर और अब इस लेक्चर में जो मैं आपको टॉपिक पढ़ाने लगी हूँ वो ये है कि हमने एल्यूमिनियम की एक्सट्रैक्शन कैसे करनी है। अब हमारे पास जो मेटल की एक्सट्रैक्शन है इसमें प्रोसेस डिफरेंट है। ब्लास्ट फर्नेस में अब हम एक्सट्रैक्शन नहीं करेंगे और किस तरह ये डिफरेंट है उसको स्टडी कर लेते हैं, उसको समझ लेते हैं और उसके लिए चलते हैं आए लेक्चर की तरफ। Students, अब हम पढ़ने लगे हैं एक और मेटल की एक्सट्रैक्शन जो हमारे पास है एल्यूमिनियम। इतने ज़्यादा मेटल्स की एक्सट्रैक्शन हम क्यों पढ़ रहे हैं, उसके पीछे एक वजह है। आपने नाइन्थ ग्रेड में पढ़ा था रिएक्टिविटी सीरीज़ के बारे में कि आपके पास एक रिएक्टिविटी सीरीज़ होती है जिसमें कुछ मेटल्स अरेंज होते हैं। उस मेटल की जो सीरीज़ है ना उसमें दरमियान में करके आपके पास एक एलिमेंट आता है जिसको कहते हैं कार्बन। अब कार्बन के उस लिस्ट में नीचे जितने एलिमेंट्स हैं आप उन सबको बड़े आराम से ब्लास्ट फर्नेस के थ्रू एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, लेकिन आपके पास कार्बन के ऊपर जितने मेटल्स होते हैं ना उनको आप इतने आराम से एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते। ठीक है, ब्लास्ट फर्नेस वाले जो हमने तरीके पढ़े उनको हम अप्लाई नहीं कर सकते उन एलिमेंट्स के लिए जो रिएक्टिविटी सीरीज में कार्बन से ऊपर होते हैं। उन्हीं में एक आता है आपके पास एल्यूमिनियम। इसका मतलब है जो ब्लास्ट फर्नेस का तरीका पढ़ा वो आपका कॉपर के लिए तो ठीक है, साथ ही साथ आयरन के लिए भी ठीक है, लेकिन एल्यूमिनियम आप उस तरीके से एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते, जिसकी वजह से अब हमारे पास जो एक्सट्रैक्शन का तरीका है वो चेंज हो जाएगा। ठीक है, एक्सट्रैक्शन हमने करनी है। पहले मैंने आपको बता दिया कि एल्यूमिनियम आपके पास कार्बन के अबव प्रेजेंट है, ये कार्बन के ऊपर होता है, इसी वजह से आप इसको कार्बन की मौजूदगी में रिड्यूस नहीं कर सकते। जो रिडक्शन का तरीका हमने पढ़ा है ना, हम उस तरह से अब इसकी रिडक्शन नहीं कर सकते। तो हमें क्या करना पड़ेगा इसकी एक्सट्रैक्शन के लिए, हमें इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस करना पड़ेगा। बेशक हमने बात कर ली कि इलेक्ट्रोलिसिस का जो प्रोसेस है वो कॉस्टली है, एक्सपेंसिव है, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा कॉस्ट आ जाती है, लेकिन अब क्योंकि मेटल की रिक्वायरमेंट है उसकी एक्सट्रैक्शन आप नहीं कर सकते उस तरीके से। तो कौन से तीन प्रोसेसेस हैं? इलेक्ट्रिसिटी का सप्लाई देने के बाद आपने सबसे पहले ओर में से माइनिंग करनी है, माइन करना है आपने उस ओर को, बाकी जो उसके इर्द गिर्द जितना रॉकी एरिया है उससे अलहदा कर लेना है, फिर आपने उस ओर की प्योरीफिकेशन करनी है। जिस तरह हमने कॉन्सेंट्रेशन के तरीके पढ़े थे वो अभी भी वैसे ही कर सकते हैं। लेकिन, लेकिन आपके पास थर्ड स्टेप क्या होगा, आपने उस ओर की इलेक्ट्रोलिसिस करनी है। अब ये नहीं होगा कि जो रोस्टिंग के तरीके पड़े या जो स्मेल्टिंग के तरीके पड़े अब वो अप्लाई नहीं होंगे, क्योंकि आपके पास कार्बन की मौजूदगी में ये मेटल एक्सट्रैक्ट हो ही नहीं सकता। और कार्बन किस चीज़ फॉर्म में मौजूद था? कार्बन आपके पास कोक की फॉर्म में मौजूद था। ठीक है, अब क्योंकि उस तरह से आप इसको एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते, तरीका हमारे पास बदल गया है। इलेक्ट्रोलिसिस बेशक एक्सपेंसिव है, लेकिन अब किसी तरह करनी तो है ना। तो इसके लिए क्या होता है Students कि आपके पास हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर यूज़ की जाती है जो डैम्स के थ्रू आती है, ताकि बहुत ज़्यादा पावर सप्लाई मिले और इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस किया जा सके।
इसी वजह से आपका एल्यूमिनियम जो है आयरन के बाद सबसे कॉमन एलिमेंट है या कॉमन मेटल कहें इसको, जो यूज़ हो रहा है आपके इन्वायरमेंट में, आपके इर्द गिर्द इंडस्ट्रियल, क्योंकि इसकी मैन्युफैक्चरिंग बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और सिर्फ इतना ही नहीं, आपकी अर्थ क्रस्ट में भी ये one of the common metals है। इसीलिए एल्यूमिनियम की एक्सट्रैक्शन ज़रूरी है। आप एल्यूमिनियम को इग्नोर नहीं कर सकते, आप ये नहीं कह सकते कि इसकी एक्सट्रैक्शन के बगैर काम चल जाएगा, काम नहीं चलता, ठीक है। हमें इसकी एक्सट्रैक्शन करनी पड़ती है। अब इसकी एक्सट्रैक्शन करने के लिए जो तरीका यूज़ होता है वो इलेक्ट्रोलिसिस का है, लेकिन इसकी एक्सट्रैक्शन करनी कहाँ से है? मिनरल फॉर्म्स तो बहुत ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा मिनरल फॉर्म्स है, आप हर तरफ से तो नहीं एल्यूमिनियम को एक्सट्रैक्ट कर सकते। मैंने आपको इसकी दो मिनरल फॉर्म्स पढ़ाई थी एल्यूमिनियम की, एक थी आपके पास क्ले और दूसरी है बॉक्साइट। क्ले मैंने आपको बताया था कि और नहीं होता क्योंकि क्ले से आप एल्यूमिनियम को एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते, लेकिन बॉक्साइट से आप ज़रूर एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। बॉक्साइट आपके पास Students अपने साथ 25% इम्प्योरिटीज़ लेके आता है, 25% इसके अंदर इम्प्योरिटीज़ होती हैं जिसकी रिमूवल भी ज़रूरी है क्योंकि हमें मेटल प्योर फॉर्म में चाहिए, हमें मेटल उस तरह से तो नहीं चाहिए कि अब आपके पास उसके अंदर इम्प्योरिटीज़ भी हैं और फिर आप उसको यूज़ भी कर लें। इम्प्योरिटीज़ निकालना ही तो हमारा मकसद है कि हमने मेटल को प्योरीफाई करना है। अब इसके अंदर इम्प्योरिटीज़ कौन-कौन सी हैं? आपके पास आयरन थ्री ऑक्साइड है और सैंड है। आयरन थ्री ऑक्साइड के बारे में मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि ये जो आयरन टू ऑक्साइड या आयरन थ्री ऑक्साइड होता है, ये जो आपके पास नंबर लिखा है इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि ये नंबर आपको आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट बता रहा होता है, ठीक है। ये आयरन थ्री ऑक्साइड Students आपका ये जो बॉक्साइट है इसको रेड ब्राउन कलर भी प्रोवाइड करता है। ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है अबाउट बॉक्साइट जो आपको पता होना चाहिए एज अ chemistry स्टूडेंट। अब हम बात करते हैं कि बॉक्साइट के जब हम बॉक्साइट को यूज़ करते हैं तो इसमें से एक्सट्रैक्शन होती कैसे है। देखें, बॉक्साइट को सबसे पहले तो आपने रिएक्शन करवाना है इसका सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ, ताकि बॉक्साइट एलुमिना में कन्वर्ट हो जाए और काफ़ी हद तक इसकी इम्प्योरिटीज खत्म हो जाए। एलुमिना क्या चीज़ होती है Students? ये आपके पास एल्यूमिनियम ऑक्साइड होता है, बेसिकली एल्यूमिनियम ऑक्साइड के साथ प्रेजेंट होता है, ऑक्सीजन के साथ प्रेजेंट होता है, जिसको हम कहते हैं एलुमिना। मसला सिर्फ यहाँ पे ये आता है कि एलुमिना आपके पास इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है ना वो बहुत ज़्यादा है। इसका मेल्टिंग पॉइंट इतना ज़्यादा है कि आप इसको इलेक्ट्रोलिसिस के प्रोसेस में यूज़ कर ही नहीं सकते। एक आपने रूल पढ़ा है ऑलरेडी एक्सट्रैक्शन में कि आपने हीट इतनी देनी है या एनर्जी इतनी देनी है कि टेम्परेचर मेल्टिंग पॉइंट से भी आगे चला जाए, लेकिन इसका अपना जो मेल्टिंग पॉइंट है Students वो है 2030 डिग्री। अब इतना ज़्यादा मेल्टिंग पॉइंट, इतना ज़्यादा टेम्परेचर कहाँ से लाया जाएगा? मुश्किल हो जाएगा, इतना ज़्यादा टेम्परेचर आ ही नहीं सकेगा, जिसकी वजह से क्या होता है कि आप एलुमिना को उस तरह से एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते, उसमें से मतलब एल्यूमिनियम को एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते। फिर से मसला आ गया। अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया था हॉल हेरोल्ट ने, जिनका प्रोसेस हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे। हॉल हेरोल्ट दो डिफरेंट साइंटिस्ट थे जिन्होंने 1886 में ये प्रोसेस एक्सप्लेन किया था कि आपने किस तरह से एलुमिना का मेल्टिंग पॉइंट कम करना है।
जब तक उसका मेल्टिंग पॉइंट कम नहीं होगा आप उसमें से एल्यूमिनियम को एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि इंडस्ट्रियली इतना फिजिबल ही नहीं होता कि आप इतना ज़्यादा टेम्परेचर दें, ठीक है। अब ये टेम्परेचर लोअर करना, इसको कम करना, क्योंकि रिक्वायरमेंट है, तो कैसे कम होगा ये टेम्परेचर? ये टेम्परेचर कम होता है, हॉल हेरोल्ट ने जिस तरह बताया था कि सबसे पहले आप बॉक्साइट को सोडियम हाइड्रोक्साइड से बेशक रिएक्शन करवाएं और कन्वर्ट कर दें उसको एलुमिना में। जब उसको एलुमिना में कन्वर्ट कर दिया है, अब आपने क्या करना है कि इसको क्रायोलाइट में मिक्स कर देना है। क्रायोलाइट Students आपके पास एल्यूमिनियम की ही एक और ओर है, ठीक है, ये भी आपके पास एल्यूमिनियम की ओर है, इसलिए इसका फॉर्मूला भी याद रखना है, सोडियम एल्यूमिनियम फ्लोराइड की फॉर्म में ये प्रेजेंट होता है। ये इसी तरह इसका फॉर्मूला है, सोडियम है, फिर एल्यूमिनियम है एंड then fluorine. ये आपके पास एक और ओर है, इसके अंदर आपने उस एल्यूमिना को मिक्स करना है जो आपने कहाँ से एक्सट्रैक्ट किया है, जो आपने इस बॉक्साइट से किया एक्सट्रैक्ट, ठीक है। अब होगा क्या कि जब आप इसको क्रायोलाइट के अंदर मिक्स कर देंगे ना, तो एल्यूमिना का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो बहुत हद तक कम हो जाएगा। कितना कम हो जाएगा Students? ये आपके पास 900 से 1000 डिग्री सेल्सियस पे चला जाएगा। अब ये वाला जो टेम्परेचर है, चले ये देना फिर भी फिजिबल है, ये बात समझ में आ सकती है कि इतना टेम्परेचर दिया जा सकता है, लेकिन 2030 जितना जो टेम्परेचर है वो मुश्किल होता है। इसी वजह से आप एल्यूमिना को उस तरह से एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते। अब आपने इसको क्रायोलाइट में मिक्स कर दिया है, आपने अपना इलेक्ट्रोलिटिक सेल यहाँ पे स्टार्ट कर देना है। इलेक्ट्रोलिटिक सेल में आप सबको पता है क्या चीज़ें होती हैं, आपके पास कोई ना कोई इलेक्ट्रोलाइट होता है और साथ ही साथ आपके पास इलेक्ट्रोड्स होते हैं। ये डिटेल में इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में आप नाइन्थ में पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। अब इलेक्ट्रोड्स होंगे, इलेक्ट्रोलाइट्स होंगे। एलुमिना कभी भी इलेक्ट्रोलाइट की फॉर्म में यूज नहीं हो सकेगा क्योंकि उसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा है। जब आपने उसके अंदर क्रायोलाइट को मिक्स कर दिया है, अब उसका मेल्टिंग पॉइंट हो गया है कम, अब ये आपके पास मिक्सचर बन जाएगा और इलेक्ट्रोलाइट यूज हो जाएगी, ठीक है। इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस होगा और आपके पास ग्रेफाइट इलेक्ट्रोड्स होंगे। ग्रेफाइट के बारे में याद रखना है आप सबने कि ग्रेफाइट आपके पास कार्बन की फॉर्म है, ठीक है। ये कार्बन की फॉर्म है, लेकिन क्योंकि अब हमारे पास जो पावर आ रही है वो हमारे इलेक्ट्रिसिटी से आ रही है ना, इलेक्ट्रोलिसिस का तो मतलब ही ये है। अब पावर क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी से आ रही है, इसीलिए अगर ये ग्रेफाइट है, कार्बन है, तो भी ये इशू नहीं बनेगा, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है। इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस इसीलिए ज़रूरी है। अब इलेक्ट्रोलिसिस के प्रोसेस से आपने एल्यूमिनियम को एक्सट्रैक्ट करना है और किस तरह करना है, आपके पास दो इलेक्ट्रोड्स हैं, एक होती है कैथोड, दूसरी है एनोड, दोनों ग्रेफाइट की हैं, दोनों ग्रेफाइट की होंगी। आपके पास एल्यूमिना क्रायोलाइट में मिक्स्ड है और एज एन इलेक्ट्रोलाइट वो एक्ट कर रहा है। आपका अब बात हम ये कर लेते हैं कि इधर इलेक्ट्रिसिटी की पावर जो है वो कितनी दी जा रही है। Students आपने याद रखना है 5 वोल्ट से ज़्यादा पावर नहीं देनी पड़ती। उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न ये है कि ये टेम-, जो मिक्सचर बन जाता है ये इतना ज़्यादा, इतनी ज़्यादा हीट खुद से अपने अंदर से निकालता है, ठीक है। क्योंकि इसके अंदर से बहुत ज़्यादा हीट निकल रही होती है एल्यूमिना और क्रायोलाइट के अंदर से, इसकी वजह से क्या होता है कि Students आपके पास ये प्रोसेस अपना सेल्फ जनरेटिंग बन जाता है जिसके अंदर खुद से एनर्जी निकलेगी, ठीक है। ये अपनी एनर्जी खुद जनरेट करेगा, इसलिए 5 वोल्ट से ज़्यादा वैसे भी आपको इस पर इलेक्ट्रिसिटी देने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। हो गया ना फिर फिजिबल कि हम बड़े आराम से अब एल्यूमिनियम को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं।
जैसे ही अब आपने देख लिया कि ठीक है ये फिजिबल प्रोसेस है, हॉल हेरोल्ट का जो प्रोसेस हम पढ़ रहे हैं फिजिबल है, ज़्यादा एनर्जी नहीं देनी पड़ रही, ये अपनी एनर्जी खुद ही जनरेट कर रहा है, तो क्या होता है Students, अब यहाँ पे आपके इलेक्ट्रोड्स के रिएक्शंस होने शुरू हो जाएंगे। <clears throat> इलेक्ट्रोड्स के रिएक्शन का आप सबको पता है क्या होता है कि इलेक्ट्रोड्स में एक है कैथोड, दूसरी है एनोड। कैथोड आपके पास नेगेटिवली चार्ज होगी, एनोड आपके पास पॉजिटिवली चार्ज होगी। अगर कैथोड पे नेगेटिव चार्ज है तो जितने आयंस आपके पास ऐसे हैं जिनका पॉजिटिव चार्ज है वो कैथोड की तरफ अट्रैक्ट होने शुरू हो जाएंगे। बेसिक चीज़ें हैं ये सारी, आप ऑलरेडी इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पढ़ चुके हैं। कैथोड की तरफ अब आपका एल्यूमिनियम जो आपके सोल्यूशन में पड़ा हुआ है ना वो अट्रैक्ट होना शुरू हो जाएगा, वहां से उसके एल्यूमिनियम के आयंस निकलेंगे थ्री पॉजिटिव की फॉर्म में, और ये मिक्सचर से क्या करेंगे, तीन इलेक्ट्रॉन्स अपने अंदर एक्सेप्ट करेंगे। तीन इलेक्ट्रॉन क्यों अंदर एक्सेप्ट करेंगे? क्योंकि ये ऑलरेडी आयोनिक फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है। अब इसने आयोनिक फॉर्म से चेंज होना है, मेटल फॉर्म में जाना है। आयोनिक फॉर्म में तो ये कभी भी आपके पास नहीं एक्सट्रैक्ट हो सकता, लेकिन आयोनिक फॉर्म क्यों ज़रूरी है? आयोनिक फॉर्म इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये आयोनिक फॉर्म इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस कंटिन्यू करवाती है। ये बात आप सबको याद है ना कि कैथोड के और एनोड के जो रिएक्शंस होते हैं उनकी वजह से इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस कंटिन्यू हो रहा होता है। ठीक है, आपके पास एल्यूमिनियम आयन बन गया, लेकिन इसने तीन इलेक्ट्रॉन्स एक्सेप्ट कर लेने हैं, अपने अंदर ऐड कर लेने हैं, और फिर इसने बन जाना है एल्यूमिनियम मेटल। ये एल्यूमिनियम मेटल भी आपके पास लिक्विड फॉर्म में है क्योंकि आपका जो रिएक्शन का टेम्परेचर है 900 से 1000 डिग्री सेल्सियस तक जो टेम्परेचर है ये एल्यूमिनियम के मेल्टिंग पॉइंट से भी ज़्यादा है। मेल्टिंग पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है Students, यहाँ पे सारी एक्सट्रैक्शंस के लिए ये बात याद रखनी है, क्योंकि जब भी आपने मेटल की एक्सट्रैक्शन करनी है ना, आप उसी जिस पत्थर फॉर्म में वो आया आप उस फॉर्म में तो नहीं उसकी एक्सट्रैक्शन कर सकते। पहले ज़रूरी है कि आप उसको लिक्विड फॉर्म में चेंज करें और उस लिक्विड फॉर्म में वो रहे भी सारा का सारा, फिर आप उसमें से मेटल को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब आपके पास क्या होगा, एल्यूमिनियम मेटल फॉर्म में कन्वर्ट होगा, लेकिन ये होगा आपके लिक्विड फॉर्म में। 600 डिग्री सेल्सियस इसका मेल्टिंग पॉइंट है। ये बताने का मकसद ये है कि रिएक्शन का जो अभी टेम्परेचर चल रहा है ना वो है 900 से 1000 डिग्री सेल्सियस। इसका मतलब ये है कि आपका ये जो 600 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर है ये अभी भी क्योंकि 900 से बहुत कम है, इसका मतलब क्या हुआ कि एल्यूमिनियम को अभी कूल डाउन होने का टाइम ही नहीं मिल रहा। लिक्विड फॉर्म में है, लिक्विड फॉर्म में आप एज इट इज़ उसको अलहदा करते जाएंगे मिक्सचर में से। अगर आप इस एल्यूमिनियम को अलहदा कर रहे हैं और मैं आपको ये बता रही हूँ कि ये कहाँ से आ रहा है, ये आपके इस एल्यूमिना से आ रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास रिएक्शन मिक्सचर में इस एल्यूमिना की जो क्वांटिटी है वो कम होनी शुरू हो जाएगी, क्योंकि उसमें से एल्यूमिनियम अलहदा होगा और एल्यूमिनियम को आप अलहदा करके एक्सट्रैक्ट कर लेंगे, मिक्सचर से निकाल देंगे, तो इसका मतलब है कि थोड़े टाइम के बाद जो एल्यूमिना है इसकी क्वांटिटी कम होने लग जाएगी। आपको एक्सटर्नल सोर्स से बार बार इस मिक्सचर में एल्यूमिना ऐड करना पड़ेगा। बात आती है माइंड में क्रायोलाइट के बारे में कि क्या क्रायोलाइट भी हमें बार बार ऐड करना पड़ेगा? क्रायोलाइट ऐड नहीं करना पड़ता Students, उसकी रीज़न क्या है, क्रायोलाइट यूज ही नहीं हो रहा। क्रायोलाइट का मकसद ही सिर्फ ये है कि वो एल्यूमिना का टेम्परेचर कम कर रहा है, उसका मेल्टिंग पॉइंट कम कर रहा है, इसके अलावा उसका कोई यूज़ नहीं है। ठीक है, तो क्रायोलाइट आपके पास as it is electrolytic cell में पड़ा रहेगा। इलेक्ट्रोलिटिक सेल किसको कहते हैं? जिसके अंदर आपके इलेक्ट्रोड्स लगे हैं, इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस हो रहा है, ठीक है, उसको कहते हैं सेल।
अब उस सेल के अंदर आपका क्रायोलाइट यूज़ नहीं हो रहा, वो एज इट इज़ पड़ा हुआ है और वो एज इट इज़ पड़ा भी रहेगा। एल्यूमिना की क्वांटिटी कम होने शुरू हो जाएगी क्योंकि उसमें से एल्यूमिनियम मेटल निकलेगा और अलहदा होके आप इसको सेपरेट करते जाएंगे। ठीक हो गया। अब एल्यूमिना में दो चीज़ें हैं, एक आपके पास एल्यूमिनियम है, साथ ही आपके पास ऑक्सीजन है। एल्यूमिनियम की तो हमने बात कर ली कि ये कैथोड पे चला जाएगा, कैथोड से वहां से ये एक्सट्रैक्ट कर लिया जाएगा क्योंकि ये प्योर मेटल फॉर्म में कन्वर्ट होता जाएगा। अब हम ये बात कर लेते हैं कि एनोड पे कौन सा रिएक्शन हो रहा होगा। एनोड पे Students आपके पास वही ऑक्सीजन जाएगा जो एल्यूमिना के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है। ऑक्सीजन जाएगा, नेगेटिव फॉर्म में है, ऑक्सीजन क्या करेगा कि अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन्स को निकालेगा। नेगेटिव फॉर्म में होने का क्या मतलब होता है? नेगेटिव चार्ज का मतलब है ऑलरेडी इसके पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स मौजूद है, ठीक है। ये अपना नेगेटिव चार्ज खत्म करेगा, अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन्स को निकालेगा, जिसकी वजह से ये ऑक्सीजन गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक हो गया। ऑक्सीजन गैस क्योंकि ऑलरेडी हाई टेम्परेचर है और बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर आपने मिक्सचर को प्रोवाइड किया हुआ है, इस हाई टेम्परेचर में ऑक्सीजन गैस आपके कार्बन के साथ रिएक्ट करेगी। कार्बन कहाँ पे है? कार्बन आपकी इन ग्रेफाइट इलेक्ट्रोड्स में है। तो अब क्वेश्चन ये आता है कि कौन सी इलेक्ट्रोड यूज हो रही है? कार्बन के इलेक्ट्रोड्स तो दोनों ही हैं, पर कौन सी इलेक्ट्रोड है जो आपके इस ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके कार्बन डाइऑक्साइड बना रही है? तो आपने याद रखना है कि कैथोड पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उस पर जो रिएक्शन हो रहा है आपके एल्यूमिनियम के एक्सट्रैक्शन का वो वैसे ही होता रहेगा। एनोड जो है ना आपके पास, ये वो कार्बन है जो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनानी शुरू कर देगी। ठीक है, वो मैंने लिख भी दिया, कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनेगी। आपको रिएक्शन पता है कि कार्बन ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि एनोड आपके पास, इसकी अब क्वांटिटी कम होने लग गई है। कैसे कम हो रही है? ये ग्रेफाइट है, इसके ऊपर कार्बन है, कार्बन ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करके कार्बन डाइऑक्साइड बना रहा है। कार्बन डाइऑक्साइड गैस कभी भी रिएक्शन मिक्सचर के अंदर नहीं रहती क्योंकि वो गैस फॉर्म में होती है, वो एवेपोरेट हो जाती है। उसके एवेपोरेशन की वजह से आपके पास एनोड की क्वांटिटी कम होने शुरू हो जाएगी। तो ये जो इलेक्ट्रोलिस ये जो इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस है ना Students, आप सबने याद रखना है कि आपके पास ये एक्सपेंसिव कब होता है, जब आपको बार बार इन एनोड्स को रिप्लेस करना पड़ता है, क्योंकि ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रही हैं, इनकी क्वांटिटी कम होती जा रही है। तो क्या होगा कि एनोड बार बार क्वांटिटी कम होगी, आपको बार बार नई एनोड लगानी पड़ेगी ग्रेफाइट की, ताकि आपके पास इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस रुके ना। तो कौन सी दो चीज़ें जो यूज़ हो रही हैं, एक एनोड यूज़ हो रहे हैं, दूसरा आपके पास एल्यूमिना यूज़ हो रहा है। ठीक है, तो ये दो चीज़ें हैं जो आपको बार बार रिएक्शन मिक्सचर को प्रोवाइड करनी पड़ेंगी ताकि एल्यूमिनियम एक्सट्रैक्ट हो सके और साथ ही साथ इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस रुके ना। ये बात समझ में आ गई आपको? इस तरह से क्या होता है Students, आपके पास एल्यूमिनियम की एक्सट्रैक्शन हो जाती है। हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर वैसे भी हम डैम से लेके इसको प्रोवाइड करते हैं और ये खुद भी इतनी एनर्जी कंज्यूम नहीं कर रहा होता क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हीट जनरेटिंग प्रोसेस है, इसकी एनर्जी अपने सिस्टम से आ रही होती है। तो एल्यूमिनियम इस तरह एक्सट्रैक्ट हो जाता है। लेकिन फिर भी इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस, आप उसको कम एनर्जी दें या ज़्यादा दें, वो कहीं ना कहीं जाके कॉस्टली ज़रूर हो जाता है।
एनोड की रिप्लेसमेंट, एलुमिना की एडिशन, ये सारी चीज़ें भी तो कॉस्टली हैं ना, ये भी तो आपके पास कम कॉस्टली नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको बार बार इनकी रिप्लेसमेंट करनी पड़ रही है, बार बार एडिशन करनी पड़ रही है। इसी वजह से कहा जाता है कि एल्यूमिनियम की एक्सट्रैक्शन और से मुश्किल काम है, उससे बेहतर है कि आप एल्यूमिनियम को रिसाइकल कर लें। ठीक है, ये बात याद रखनी है, एल्यूमिनियम की जो रिसाइकलिंग है वो ईजी काम है। रिसाइकलिंग में जितनी एनर्जी आपके इस पूरे प्रोसेस में लग रही है ना, उसका सिर्फ फाइव परसेंट लगता है आपके पास रिसाइकलिंग में। और एल्यूमिनियम बार बार आप इसको बार बार रिसाइकल करके जनरेट कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पे भी इसको यूज़ करना है। तो इसीलिए कहा जाता है कि एल्यूमिनियम की एक्सट्रैक्शन एक बहुत ही कॉस्टली प्रोसेस है, क्योंकि ये इलेक्ट्रोलिसिस में आपको पता है इलेक्ट्रिसिटी का यूजेज है, उसके अलावा आपके एनोड बार बार ख़त्म हो रही है, एल्यूमिना आपका मिक्सचर ख़त्म हो रहा है, बार बार उसको ऐड करना पड़ता है, जिसकी वजह से ये प्रोसेस हो जाता है कॉस्टली। इसलिए कहा जाता है कि एल्यूमिनियम की रिसाइकलिंग अगर हो जाए तो वो बेहतर तरीका होता है। दूसरी एक ज़रूरी बात इसके बारे में ये सुन लें Students कि आपके पास ये जो क्रायोलाइट है, ये वैसे तो मिनरल फॉर्म ऐसी है, ये और है, ठीक है, बेसिकली ये एल्यूमिनियम का और है। ये कहाँ से एक्सट्रैक्ट होता है? ये ग्रीनलैंड से एक्सट्रैक्ट होता था, लेकिन अब वहाँ से इसकी एक्सट्रैक्शन रुक गई है। इसी वजह से आप सबने याद रखना है कि अगर आप क्रायोलाइट को पहले और कह रहे थे, तो अगर इसकी एक्सट्रैक्शन ग्रीनलैंड से जहाँ से हो रही है वहाँ से रुक गई है, तो ये मज़ीद और नहीं रहेगा। ये कॉन्सेप्ट सिर्फ छोटा सा है, छोटी सी बात है, ज़्यादा लंबी बात भी नहीं है कि आपके पास यहाँ पे क्रायोलाइट पहले और था, जैसे मैंने आपको बताया था कंट्री टू कंट्री डिपेंड करता है, हो सकता है कि कहीं पे कोई चीज़ और हो लेकिन उसको मैन्युफैक्चर या एक्सट्रैक्ट ना किया जा रहा हो, तो वो मिनरल फॉर्म में ही रह जाए, ठीक है। तो क्रायोलाइट एक टाइम तक आपके पास और फॉर्म में है थी, मतलब अब नहीं है, क्योंकि वहाँ से इसमें से एल्यूमिनियम एक्सट्रैक्ट नहीं किया जाता, इस क्रायोलाइट को ही एक्सट्रैक्ट नहीं किया जाता। क्या होता है कि अब इस क्रायोलाइट की जो फॉर्मेशन है वो सिंथेटिकली हो जाती है, क्योंकि आपको पता है कि ये सारा का सारा प्रोसेस बहुत कॉस्टली हो जाएगा अगर क्रायोलाइट की एक्सट्रैक्शन की तरफ जाएंगे। उसके अलावा आप बॉक्साइट की एक्सट्रैक्शन की तरफ जाएं, फिर उसको प्योरीफाई करें, फिर अपना एनोड बार बार रिप्लेस करें, ये सारा प्रोसेस बहुत कॉस्टली हो जाता है। इसी वजह से क्रायोलाइट आपके पास Students वो चीज़ है जो अब सिंथेटिकली मैन्युफैक्चर हो जाती है। ग्रीनलैंड से जहाँ से इसको एक्सट्रैक्ट किया जा रहा था, अब वहाँ से इसको नहीं किया जाता, इसलिए आप अब रीसेंट स्टडीज़ के मुताबिक, रिसर्च के मुताबिक अब ये और नहीं है, ये मिनरल है। लेकिन आपने जब इसकी बात करनी है इस प्रोसेस में, तो आपने इसको क्रायोलाइट को और ही काउंट करना है एल्यूमिनियम की, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। आपके पास कैथोड और एनोड के रिएक्शंस बहुत ज़रूरी है, ये दोनों हाफ सेल रिएक्शंस हैं। हाफ सेल रिएक्शंस क्या होते हैं आप सबको ऑलरेडी पता है, पढ़ के आए हैं नाइन्थ में। कैथोड और एनोड के जब अलहदा अलहदा रिएक्शंस हो रहे होते हैं उनको हम कहते हैं हाफ सेल रिएक्शन। साथ ही साथ ये चीज़ भी समझनी ज़रूरी है कि आपके पास किस चीज़ की प्रोडक्शन और ये बाय प्रोडक्ट क्या है।
बाय प्रोडक्ट आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड है। बाय प्रोडक्ट का मतलब होता है कोई भी ऐसा प्रोडक्ट जिसकी ज़रूरत नहीं है रिएक्शन में, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड बाय प्रोडक्ट है, कार्बन डाइऑक्साइड पॉल्यूशन कॉजिंग भी है। ये सारी बातें याद रखनी है, ये इंपॉर्टेंट है। पर इसके अलावा ये भी याद रखना है कि एल्यूमिनियम जो एक्सट्रैक्ट हो जाती है वो बहुत ही ज़्यादा प्योरीफाइड फॉर्म में होती है, ठीक है। वो प्योर एल्यूमिनियम है, प्योरीफाइड फॉर्म में है और उसके बाद उसका यूज़ केस भी बहुत ज़्यादा है। तभी आयरन के बाद कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला जो मेटल है वो आपके पास एल्यूमिनियम है। Students, मैंने आपको जो तरीका बताया कि आपने एल्यूमिनियम की एक्सट्रैक्शन कैसे करनी है, इसको याद रखना है, क्योंकि मेटल की एक्सट्रैक्शन में कॉपर हो जाए, आयरन हो या एल्यूमिनियम हो, तरीके डिफरेंट हो सकते हैं। गोल हमारा वही है कि हमने मेटल को एक्सट्रैक्ट करना है और उसके जो जो यूजेस हैं वो साथ साथ हम आगे भी पढ़ेंगे। खैर, आप इन सारे प्रोसेसेस को दोबारा रिवाइज करें, ये इंपॉर्टेंट है, पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई गई हैं आप उनको करें रिवाइज। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।